परेशान हैं अपने अनचाहे बालों से, यानी कि अनवांटेड हेयर से, और आप चाहते हैं कि इन बालों से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाए, यानी कि दोबारा से आपके अनचाहे बाल निकले ही नहीं, तो इस वीडियो को पूरा देखना। आज मैं आपको लाइव इसी वीडियो में दिखाऊंगी कि किस तरीके से आप अपने बालों को निकाल सकते हैं, वो भी होम रेमेडी से। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगी ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, ठीक है ना। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इतने बड़े बालों में, यानी कि इतने बड़े बालों को हटा करके आपके दिखाऊंगी, ठीक है ना। तो आप अपने चाहें तो हाथ के, पैर के, अंडर आर्म्स के, चेहरे के, कहीं के भी आप अपने बालों को हटा सकते हैं, अपर लिप के, कहीं के भी अनचाहे बालों को आप छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके लिए आपको पहली सामग्री लेनी होगी दोस्तों, ये मैंने लिया है चीनी, यानी कि शुगर। तो आपको एक छोटा चम्मच ले लेना है चीनी और इसको हम क्या करेंगे, मेल्ट कर लेंगे। चीनी में हम डालेंगे पानी। तो आप देख सकते हैं पाँच से छः चम्मच मैंने इसमें पानी डाल दिया है और इसको हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे ताकि ये चीनी घुल जाए। आप चाहें तो इसमें चीनी का बूरा यानी कि चीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, यानी कि घुल चुकी है। ये जो चीनी होती है दोस्तों, ये आपके क्या करेगी, अनवांटेड हेयर को निकालने में बहुत मदद करेगी। अब इसके बाद मैंने डाल दिया इसमें आधा छोटा चम्मच नमक, यानी कि सॉल्ट। नमक आपको कौन सा डालना है, जो आप सब्जी वगैरह में यूज करते हैं। और अब इसके बाद में इसमें मैंने डाल दिया है बेसन। तो यहाँ पे हम दो चम्मच बेसन डाल देंगे, यानी कि चने का आटा। अगर आपके पास में बेसन नहीं है तो इसकी जगह पर आप जो चपाती खाते खाते हैं ना, रोटियां खाते हैं, उसका आटा ले सकते हैं, यानी गेहूं का आटा आप ले सकते हैं। तो आप इस तरीके से इन सभी चीज़ों को मिक्स करिए। दोस्तों जो मैंने इसमें नमक यूज किया है, ये नमक क्या करता है, इसमें होता है भरपूर मात्रा में आयोडीन, और ये आयोडीन क्या करता है, बालों की ग्रोथ ही खत्म कर देता है, अनचाहे बालों की ग्रोथ खत्म हो जाएगी। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे नारियल का तेल। नारियल का तेल हम मात्र थोड़ा सा लेंगे, यानी कि आप ऐसे मानिए आधा चम्मच। नारियल का तेल आपकी स्किन को मॉइस्चराइजिंग देगा, ताकि जो ये बाल हैं, अनचाहे बाल, ये आराम से निकल आए और आपकी त्वचा पर किसी भी प्रकार के दाने यानी कि रैशेस वगैरह नहीं हो। इसलिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा नारियल का तेल यानी कि आधा चम्मच यूज करना होगा। नारियल का तेल अगर आपके पास में नहीं है तो इसकी जगह पर आप बादाम का तेल, ठीक है, ऑलिव ऑयल, आप कुछ भी यूज कर सकती है। अब इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है हल्दी पाउडर, तो आपको आधा चम्मच इसमें डालना है हल्दी पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हल्दी पाउडर दोस्तों आपके अनचाहे बालों को हमेशा के लिए रिमूव करने के लिए ये बहुत तेज़ी से मदद करता है। आपके अनचाहे बालों को जड़ों से ये रिमूव करेगा। आपके जो अनचाहे बाल हैं जड़ से निकल जाएंगे और दोबारा से बालों की ग्रोथ ही खत्म कर देगा, यानी कि आपके अनचाहे बाल दोबारा से निकलेंगे नहीं। अब हम क्या करेंगे, इन सभी सामग्री को अच्छे से मिक्स करके और इसको हम बिल्कुल थोड़ा सा इसको हम गर्म कर लेंगे, ये देखिए, ताकि सारी सामग्री आपस में अच्छे से मिक्स हो सके, ताकि ये पूरा एक वैक्स टाइप का बन जाए आपका।
होममेड वैक्स ये आपका बन जाए, ठीक है ना। बिल्कुल थोड़ा सा, यानी कि आप ऐसे समझिए मात्र पाँच से सात सेकंड के लिए आपको इसको बिल्कुल मध्यम आंच में, ये देखिए मैं थोड़ा सा रख रही हूँ फिर उठा रही हूँ, इस तरीके से आपको इसे थोड़ा सा इसको पका लेना है ताकि ये पूरे जेल फॉर्म में आ जाए, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं ये नुस्खा हमारा बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसे हमें बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाना है, इसको आपको स्मूथ पेस्ट इसका तैयार करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। अब मैं आपको क्या, आपको मैं बताती हूँ किस तरीके से इसे यूज करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा आपको ठंडा कर लेना है, ये गर्म नहीं होना चाहिए, ठंडा कर लीजिए बिल्कुल, और उसके बाद में हम इसे यूज करेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों मैं शेयर कर देना। अनमोल देसी नुस्खे चैनल पर आपका सभी लोगों का स्वागत है। और दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, ठीक है ना। और वीडियो आप शेयर करना क्योंकि अनवांटेड हेयर से सभी लोग परेशान होते हैं। तो अब आपको क्या करना है, ये पेस्ट आप देख सकते हैं पूरा ठंडा हो चुका है और मैं इसे हाथों से अच्छे से छुपा रही हूँ। तो आप इस तरीके से इन बालों पर आप लगाइए। तो आपको क्या करना है, बालों की जिस तरफ से ग्रोथ है उस तरफ आपको ऐसे नहीं लगाना है, आपको बालों की अपोजिट साइड से इसको, इस पेस्ट को लगाना है। ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ, ये देखिए नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर, इस तरीके से आपको लगाना है। बालों की ग्रोथ की ठीक अपोजिट साइड से आपको इस पेस्ट को इस तरीके से लगा देना है। ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा हिस्सा लगा करके दिखा दे रही हूँ, बाल भी निकाल करके दिखाऊंगी और इसी तरीके से जैसे कि मैं बता रही हूँ इसी तरीके से आप अपने अनचाहे बालों को निकालना। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट को लगा दिया है और इसे मैंने पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया है, यानी पाँच मिनट के लिए इसे हमने सूखने के लिए छोड़ दिया है। इसे हमें पूरी तरीके से नहीं सुखाना है, ठीक है ना। पाँच मिनट लगे रहने दें और उसके बाद में आपको क्या करना है, अपोजिट साइड से, ये देखिए ये थोड़ा सा सूख चुका है पेस्ट और अब आपको क्या करना है, बालों की ठीक अपोजिट साइड से इसको हटाना है। ये देखिए किस तरीके से निकल रहा है, ये देखिए, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, इसको आपको ऐसे ही नहीं निकालना है, इसको आपको रगड़ के निकालना है ताकि जो आपके अनचाहे बाल हैं वो बिना दर्द के निकल जाएं। तो अब आपको करना क्या है, बालों की अपोजिट साइड से आपको इसके, इसको आपको कैसे निकालना होगा, रब करके, यानी कि इस तरीके से मसाज करके अपोजिट साइड से इस पूरे पेस्ट को आप निकालिए। ये देखिए ये बड़े आराम से निकलता है और साथ ही साथ में जो आपके अनवांटेड हेयर है उसको भी ये उखाड़ता है, जड़ों से निकालता है। अब आप देख सकते हैं, अगर आपको दिख रहा होगा, पता नहीं मेरा कैमरा कैप्चर कर रहा है, आप देख सकते हैं ये बाल इसमें निकल रहा है, ये देखिए, है ना, आपको दिख रहा है। ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है और ये आपके अनचाहे बालों को निकालेगा, ठीक है ना। लेकिन मैं आपको बता दूं, आप ऐसा ना सोचें कि एक बार लगाएंगे और एक बार में ही आपके सारे बाल निकल जाएंगे, नहीं दोस्तों, क्योंकि इसमें कोई केमिकल नहीं है।
आप इसे यूज करेंगे, हाँ इतना ज़रूर है एक बार में आपके बाल निकलेंगे ज़रूर, ये बात तो है, पर पूरे नहीं। आप इसे एक दो बार और यूज करेंगे तो आपके पूरे बाल, अनचाहे बाल पूरे रिमूव हो जाएंगे। यानी मात्र एक से दो बार यूज करेंगे और आपके अनवांटेड हेयर पूरे जड़ से निकल आएंगे। अब आप देख सकते हैं इसी तरीके से मैंने मसाज करके ये सारा पेस्ट पैरों से छुड़ा लिया है और इसके साथ साथ इसमें बाल भी आ गए हैं। अब आप देख सकते हैं ये इसमें बाल बहुत ज़्यादा बाल निकले हैं, बहुत ज़्यादा, अगर आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए कितने सारे बाल इस आटे में आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप इस नुस्खे को यूज करिए अपने अनवांटेड हेयर में। वैसे यहाँ पे मैं आपको बता दूं, पैरों के बाल वैसे ही बहुत बड़े होते हैं, ठीक है ना। अगर आप ये देख सकते हैं, पहले के आप देखिए, जब मैंने वीडियो शुरू किया था, और आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ी जगह मैंने आपको दिखाया है बाल साफ हुए हैं। ये पैरों के बाल बहुत बड़े होते हैं, ठीक है ना। तो इसको अगर दो से तीन बार यूज करेंगे इसको आप, तो आपके पैर के बाल बिल्कुल निकल जाएंगे, बिल्कुल। आप देखना, आप लाइव देखिए, मैं कुछ भी इसमें नहीं छिपा रही हूँ। तो मैं आपसे बोल रही थी पैरों के बाल वैसे ही बहुत बड़े होते हैं, तो आप इसमें दो से तीन बार यूज करेंगे और आपके अनचाहे बाल बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे, जड़ से निकल जाएगा, एक एक बाल निकल जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। आप इसी तरीके से अपने अंडर आर्म्स के, चेहरे के, चेहरे के तो बाल आपके एक बार में ही निकल जाएंगे, अपर लिप के बाल तो एक बार में ही निकल जाएंगे आपके, ठीक है ना। तो इस तरीके से इस घरेलू नुस्खे को, इस होममेड नुस्खे को आप यूज करिए और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप देख सकते हैं पैरों के बाल कितने सारे निकल चुके हैं। मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आप देख सकते हैं बगल में पैरों में कितने बड़े बड़े बाल थे और ये देखिए यहाँ पे बाल निकल चुके हैं। अब इन इन पर मैं क्या करूँगी, एक दो बार और यूज करूँगी इस पेस्ट को, ये सारे बाल बाहर हो जाएंगे और साथ ही साथ आपकी डेड स्किन भी रिमूव हो जाएगी। इस तरीके से इस नुस्खे को आप हफ्ते में तीन से चार बार यूज करिए और आप देखना आपके अनचाहे बाल खत्म, जड़ से खत्म, और दोबारा से बाल निकलेंगे ही नहीं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। मैं।